जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point में। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए PERCENTAGE का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूं और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो देखिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों को PERCENTAGE का संख्याओं पर आधारित प्रश्न बताऊंगा। तो चलिए देर न करते हुए प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। देखिए पहला प्रश्न दोस्तों, पहला प्रश्न क्या रहा आपका, दो संख्याओं का योग 520 है, उनमें बड़ी संख्या को 4% कम कर दिया जाए और छोटी संख्या को 12% बढ़ा दिया जाए तो प्राप्त संख्या एक समान होगी। तो उनमें छोटी संख्या कौन सी है, आपसे छोटी संख्या पूछ रहा है दोस्तों। चलिए तो आप क्या कीजिएगा, यहां देखिए बड़ी संख्या, बड़ी संख्या में 4% कम कर दिया जाए, माइनस चार परसेंट, और जो है बोला है छोटी संख्या, देखिए यहां लिख रहा है छोटी संख्या को 12% बढ़ा दी जाए, छोटी संख्या में 12% तो प्लस कर दीजिए 12%। और जब भी PERCENTAGE की बात होती है तो 100% में कोई भी काम होता है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए 4% 100 में घटाएंगे तो यहाँ 96, 96 आ जाएगा, और इसमें जो है छोटी संख्या जो है 12% जोड़ेंगे तो 112 हो जाएगा। अब इसको काट दीजिए दोस्तों, तो 16 से काटेंगे सोलह छह छियानवे, और 16 से काटेंगे तो ये 7 बार में कट जाएगा दोस्तों। लेकिन एक चीज ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जब भी एक समान बराबर का बात हो, ठीक है, तो क्या होगा, बड़ी संख्या इधर वाली संख्या हो जाएगी और छोटी संख्या इधर वाली संख्या हो जाएगी, ठीक है। तो हमारा बड़ी संख्या कौन हो गया, बड़ी संख्या इधर यानी 7 हो गया, और छोटी संख्या कौन हो गया दोस्तों, छोटी संख्या 6 हो गया, उलट जाता है दोस्तों, ठीक है। अब इन दोनों का बोल रहा है कि दो संख्याओं का योग, अब इन दोनों संख्याओं का योग हम कर देते हैं, योग करेंगे तो 13 आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो उनमें छोटी संख्या क्या है, तो यहां लिखिए, इसको तो हम आपको समझने के लिए लिखे दोस्तों। अब देखिए तो 13 बराबर छोटी संख्या यहाँ कितना है, तो 6 है, तो 6, तो बोल रहा है 520 बराबर, तो 520 यहां लिखिए, 520 बराबर, तो 520 गुने 6 बटा 13। अब इसको काट दीजिए, 13 चौके बावन, ये 40 आया, ठीक है। अब इसको 40 को 6 से गुना कर दीजिए तो चार छक्के चौबीस, दो सौ चालीस आ जाएगा दोस्तों। यही आपका आंसर हो जाएगा। तो छोटी संख्या क्या है दोस्तों, तो 240 है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं दोस्तों।
चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों। अगला प्रश्न आ रहा है आपका, यदि 120 एक संख्या का 20 परसेंट हो तो उस संख्या का 120 परसेंट कितना होगा? दोस्तों मैं इस तरह का प्रश्न इसलिए लाता हूं, देखिए बनाने का हर कोई बना सकता है दोस्तों, लेकिन आपको एग्जाम में टाइम बचाना है, मैं इसीलिए लाता हूं इस तरह का प्रश्न दोस्तों। चलिए कि ताकि आप ऐसा ट्रिक सीख के जाएं कि आपका टाइम जो है पांच सेकंड में बन जाए इस तरह का प्रश्न। तो बोल रहा है 120, देखिए यहाँ जो है दिया है 120 दिया हुआ है, यहाँ PERCENTAGE में दिया और यहाँ भी PERCENTAGE में दिया हुआ है, तो PERCENTAGE को एक तरफ कर दीजिएगा। अब बस यही ध्यान रखिए, यदि 120 एक संख्या का 20 परसेंट हो तो उस संख्या का 120 परसेंट कितना होगा? तो 20 परसेंट बराबर 120, तो 120 परसेंट बराबर तो 120 गुने 120 बटा 20। अब इसको काट दीजिए तो 20 छके बीस अस्सी, अब 120 को 6 से गुना कर देंगे तो बारह छक बहत्तर, सात सौ बीस आ जाएगा। यही आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो सही आंसर क्या हुआ? तो 720 होगा दोस्तों। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। बस आपका पांच सेकेंड में बन जाएगा दोस्तों, लेकिन अगर नहीं जानिएगा तो आप टाइम ज्यादा ले लीजिएगा। चलिए तीसरे प्रश्न को देखते हैं। तीसरा प्रश्न देखिए दोस्तों, तीसरा प्रश्न क्या रहा आपका, एक संख्या का तेरह परसेंट उसी संख्या के पांच परसेंट से सोलह जाता है, तो वह संख्या क्या है? ध्यान दीजिएगा दोस्तों, एक संख्या का तेरह परसेंट, तो संख्या मान लीजिए संख्या जो है x है, तो x का तेरह परसेंट और फिर बोल रहा है उसी संख्या का पांच परसेंट, तो इसी संख्या का पांच परसेंट यानी x का ही पांच परसेंट से सोलह ज्यादा है, बराबर सोलह। और ज्यादा और कम अंतर को बताता है दोस्तों, क्या बताता है? तो अंतर को, तो इन दोनों में घटा दीजिए, ठीक है। अब अंतर निकाल देंगे, अंतर बराबर कितना आ जाएगा? आठ परसेंट, ठीक है। इस आठ परसेंट बराबर सोलह है, कितना ज्यादा है? तो सोलह ज्यादा है। तो हमारा पूछ रहा है वह संख्या कितना है, तो सौ परसेंट बराबर, कोई भी संख्या जो होती है सौ परसेंट में होती है, तो सौ परसेंट बराबर सोलह गुने एक सौ बटा आठ। अब इसको काट दीजिए, आठ दूनी सोलह और एक सौ को दो से गुना करेंगे तो दो सौ। वह संख्या क्या है दोस्तों? तो वह संख्या दो सौ है। चलिए तो सही आंसर क्या हुआ दोस्तों? तो डी नंबर हुआ। चलिए कम से कम इस तरह का प्रश्न जो है दोस्तों आप लोग से पांच से दस सेकंड के अंदर बनना चाहिए, इसीलिए मैं इस तरह का प्रश्न लाता हूं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं।
देखिए चौथा प्रश्न दोस्तों, चार नंबर प्रश्न आपका क्या कह रहा है, यदि एक संख्या 10% कम कर दी जाए तो वह चौवन हो जाती है, तदनुसार उसे बहत्तर करने के लिए कितने परसेंट की वृद्धि करनी होगी। देखिए दोस्तों, एक संख्या है जिसको 10% कम कर दी जाती है, तो जब भी PERCENTAGE का बात होता है तो 100% में कोई भी काम होता है, ठीक है। तो 10% अगर कम कर देते हैं तो कितना हो जाएगा, तो 90% हो जाएगा। अगर संख्या जो है 10% कम कर दिए तो वो कितना हो गया, तो 90%। और बोल रहा है कम कर दी जाए तो वह चौवन हो जाती है, ठीक है। तो उसे बहत्तर करने के लिए कितने परसेंट की वृद्धि की जाए, तो एक चीज आप लोग हमेशा दिमाग में रखिएगा दोस्तों, जिसको निकाला जाता है उसको दहने साइड लिखा जाता है, ठीक है। जिसको निकालना रहता है PERCENTAGE निकालने के लिए बोल रहा है, ठीक है। तो आप जो है PERCENTAGE निकालने बोल रहा है तो चौवन बराबर नब्बे परसेंट, चौवन बराबर नब्बे, तो बहत्तर बराबर, तो इसको जो है गुना कर दीजिए, नब्बे गुने बहत्तर और बटा में चौवन, ठीक है। अब काटिए तो नौ छके चौवन और नौ दहे नब्बे, फिर इसको काटिए छह से एक मिनट, बरछक बहत्तर, ठीक है। अब हमारा जो है इस 10 को गुना कर देंगे 12 से, कितना आ जाएगा, 120 आ जाएगा दोस्तों। अब 120 आ जाएगा, लेकिन आपको पूछ रहा है कि प्रतिशत वृद्धि करनी होगी, तो कितनी प्रतिशत वृद्धि? जब भी कमी या बेसी 100 में ही होता है तो प्रतिशत वृद्धि, वृद्धि प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा, तो 120 में आप 100 को घटा दीजिए तो कितना आ जाएगा, तो 20 दोस्तों, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो सही आंसर क्या है दोस्तों, तो 20%। कितना दोस्तों, तो 20%, ये डी नंबर में हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं और पांचवें प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। चलिए पांचवा प्रश्न देखिए दोस्तों, पांचवा प्रश्न है आपका, किसी संख्या को 25% कम करने पर 225 प्राप्त होता है, उसमें कितने परसेंट की वृद्धि की जाए ताकि 375 प्राप्त हो। अब किसी संख्या को 25% कम कर देते हैं, जब 25% कम कर देते हैं तो वो कितना हो जाएगा, 75% हो जाएगा। जब भी PERCENTAGE का बात होता है 100 में होता है, 100% में, तो 25% जब कम किया गया तो वो कितना हो गया, तो 75%। और 75% ये जो है सो कितना हो जाता है, एक मिनट दोस्तों, पचहत्तर परसेंट बराबर दो सौ पच्चीस दोस्तों, तो सौ परसेंट बराबर सौ परसेंट बराबर दो सौ पच्चीस बटा ये बटा में आ जाएगा पचहत्तर। अब पचहत्तर से काटेंगे ये तो तीन बार में आ जाएगा, तो हमारा आ रहा है अभी तीन सौ, ठीक है। और यहाँ बोल रहा है कि वृद्धि की जाए ताकि तीन सौ पचहत्तर हो जाए, तो वृद्धि कितनी की जाए, तो वृद्धि बराबर तीन सौ पचहत्तर में तीन सौ को घटा दीजिए तो हमारा आ जाएगा पचहत्तर आ जाएगा, ठीक है। अब प्रतिशत वृद्धि, प्रतिशत वृद्धि तो आप क्या कीजिएगा, सौ में निकालिएगा, तो क्या, तो सौ घटाओ पचहत्तर बराबर पच्चीस परसेंट, यही आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो सही आंसर क्या हुआ, तो पच्चीस परसेंट दोस्तों। चलिए दोस्तों, अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दे दोस्तों। चलिए अब कल मिलते हैं, thank you.